हेलो दोस्तों, नमस्कार, राम राम। आइए स्टार्ट करते हैं सिक्स ऑफ अक्टूबर की क्लास। editorial जो हम डिस्कस करेंगे उसका टाइटल है Undeclared emergency। ये editorial आपको मिलेगा कल वाले न्यूज़पेपर में। Undeclared emergency का मतलब क्या है? देखिए, emergency है वो नाउन है और ये एडजेक्टिव है। Undeclared मतलब अघोषित, डिक्लेयर्ड का ऑपोजिट है, emergency मतलब आपातकाल। तो इस टाइटल का मतलब क्या हो गया? अघोषित आपातकाल। किसको लेकर लिखा गया है? ये लिखा गया है on the arrest and actions in NewsClick case. NewsClick एक केस है, इसमें इसके संपादक को गिरफ्तार किया गया है। इसमें जो गिरफ्तारियाँ हैं और कार्यवाही हुई है उसको लेकर editorial लिखा गया है कि गिरफ्तारियाँ किस किस की हुई है और क्या कार्यवाही यहाँ पे, अ, ईडी के द्वारा की गई है, है ना। ये इस बारे में हम जानकारी लेंगे इस editorial में। यहाँ पे अरेस्ट है वो भी नाउन है, एक्शंस भी नाउन है और एंड अपने दोनों तरफ चीज़ों को बैलेंस करता है, तो ये नाउन है, ये भी नाउन है, दोनों चीज़ें सेम लेगा। द है वो डिटर्मिनर है, ठीक है, इन है वो प्रेपोजिशन है और प्रेपोजिशन के बाद में ऑब्जेक्ट लगता है। न्यूज़ क्लिक केस है, ये इसका ऑब्जेक्ट है, नाउन है। अब देखिए, the arrest and actions in the NewsClick case are aimed at a chilling effect. Chilling effect का मतलब है एक ऐसा इफेक्ट जो एक प्रकार से क्या कर सकता हो, डिस्करेज करता हो, तो डिस्करेजिंग कह सकते हो, हतोत्साहित करने वाला कह सकते हो, या फिर आप इसे कह सकते हो लिमिटिंग फ्रीडम, जो आज़ादी को, मतलब जो आपकी आज़ादी है उसको लिमिट करने का काम करे, ठीक है, जो आपको बांधने का काम करे, वो कहलाता है क्या, चिलिंग इफेक्ट। तो अरेस्ट और एक्शंस जो है न्यूज़ क्लिक केस में उनका लक्ष्य क्या है? एम्ड के साथ में एट लगता है, ठीक है। तो कह रहा है कि जो गिरफ्तारियाँ हुई हैं, जो कार्यवाही हुई हैं इस केस में, इन गिरफ्तारियों और एक्शंस की वर्ब है वो आर है। इनका लक्ष्य क्या है? इनका लक्ष्य है चिलिंग इफेक्ट, मतलब एक प्रकार से, अ, इसका लक्ष्य ये है कि डिस्करेज करना चाहते हैं, ये हतोत्साहित करना चाहते हैं, ठीक है। अब हम इनको विस्तार से पढ़ेंगे। इसका screen PDF along with word list आप प्राप्त कर सकते हैं Telegram चैनल से, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दिया है। एक अपना सीरीज चल रही है ग्रामर की, उसमें तीन वीडियोस अब तक अपलोड हो चुके हैं, वो तीनों वीडियोस भी देखिए आप, क्योंकि वहां पर ग्रामर का एक एक कॉन्सेप्ट आपका क्लियर हो जाएगा, ठीक है। आगे देखिए, even for a government that has shown itself, यहाँ तक कि सरकार के लिए भी, इवन का मतलब भी होता है, स्ट्रेस डालने के लिए आता है, तो यहाँ तक कि सरकार के लिए भी, वो सरकार दैट यहाँ पे इस गवर्नमेंट के लिए है, कौन सी सरकार जिसने अपने आप को दिखाया है, शोन है वो थर्ड फॉर्म है, इटसेल्फ आ रहा है इस गवर्नमेंट के लिए रिफ्लेक्सिव प्रोनाउन, जिसने अपने आप को दिखाया है किस रूप में, इनटॉलरेंट, मतलब असहिष्णु, कि हमें सहन नहीं होता है किस चीज को, ऑफ क्रिटिकल जर्नलिज्म, पत्रकारिता, और पत्रकारिता कैसी है, क्रिटिकल है, मतलब आलोचनात्मक। अगर सरकार की आलोचना किसी पत्रकार ने की है तो इनको सहन नहीं होता, ऐसी छवि सरकार की है। The actions by the Bharatiya Janata Party led regime, regime का मतलब होता है गवर्नमेंट या सिस्टम। तो ऐसी स्थिति में भी ये जो भारतीय जनता पार्टी के द्वारा जो सरकार चलाई जा रही है उसके द्वारा जो ये कार्यवाही की गई है, किस पर? एक न्यूज़ वेबसाइट जिसका नाम न्यूज़ क्लिक है, उस पर स्मैक ऑफ। अब ये एक्शंस की वर्ब है वो है स्मैक ऑफ, ये फ्रेजल वर्ब है। इसका मतलब होता है हैव क्वालिटीज ऑफ। इसमें क्या विशेषता है इसकी? हैव कैरेक्टरिस्टिक ऑफ। इसकी विशेषता ये है कि एक्सट्रीम वेंडेटा, वेंडेटा का मतलब झगड़ा भी होता है, वेंडेटा का मतलब रिवेंज भी होता है। यहाँ पे रिवेंज मानिए, वैसे इसका मतलब फ्यूड भी होता है, झगड़ा, दुश्मनी भी होती है, लेकिन यहाँ मानिए प्रतिशोध। एंड ब्रेजन, ब्रेजन का मतलब होता है शेमलेस, बेशर्मीपूर्ण, निर्लज्जतापूर्ण। आप इसे ब्रेजन को और क्या कह सकते हो? ब्रेजन को बोल्ड भी कह सकते हो, ब्रेजन को इम्प्यूडेंट भी कह सकते हो। हरेसमेंट का मतलब होता है प्रताड़ना, ठीक है। हरेसमेंट की स्पेलिंग देख लो, H A R A double S आएगा, हरेसमेंट है ना, प्रताड़ना। रिपीट कर रहा हूं, क्या कहना चाह रहा है? यहां तक कि सरकार के लिए भी जिसने अपने आप को दिखाया है किस रूप में? इनटॉलरेंट रूप में। और इनटॉलरेंट किसके प्रति है? मतलब सरकार है असहिष्णु है किसके प्रति? जब भी इसकी पत्रकारिता ऐसी होती है जो आलोचनात्मक पत्रकारिता हो, जो इनके खिलाफ पत्रकारिता की जाती है, उसमें सरकार ने अपने आप को दिखाया है कि हम इनटॉलरेंट हैं, हम इस बात को सहन नहीं कर पाएंगे। ऐसी स्थिति में भी जो कार्यवाही की गई है भारतीय जनता पार्टी के द्वारा नेतृत्व में जो सरकार चला रही है उसके द्वारा इस वेबसाइट पर, ये इसमें विशेषता इस बात की है कि यहाँ पे बहुत ही एक्सट्रीम लेवल का, बहुत ही इंटेंस लेवल का यहाँ पे, अ, प्रतिशोध नजर आ रहा है और बेशर्मीपूर्ण निर्लज्जता यहाँ पे नजर आ रही है, है ना, निर्लज्जतापूर्ण प्रताड़ना नजर आ रही है, ठीक है। रिपीट कर रहा हूं, यहाँ पे गवर्नमेंट है, इसकी वर्ब हैज शोन है, दैट रिलेटिव प्रोनाउन है। इस, अ, गवर्नमेंट की जो वर्ब है वो यहाँ पे हैज शोन हमने की, यहाँ तक कि उस सरकार के लिए भी जिस सरकार ने अपने आप को असहिष्णु दिखाया है क्रिटिकल जर्नलिज्म के प्रति, जो कार्यवाही है भारतीय जनता पार्टी के नेतृत्व में जो सरकार चला जा रही है उसके द्वारा, और कार्यवाही किस पर है तो ये प्रेपोजिशन हो गया, इसका ऑब्जेक्ट हो गया ये न्यूज़ क्लिक। तो इस पर ये पूरी वेबसाइट न्यूज़ क्लिक जो है इस पर ये जो कार्यवाही है इसकी वर्ब हो गई स्मैक ऑफ। इसमें विशेषता ये है कि यहाँ पे बहुत ही उग्र प्रकार का वेंडेटा देखने को मिल रहा है और ब्रेजन हैरेसमेंट देखने को मिल रहा है, बेशर्मीपूर्ण निर्लज्जतापूर्ण प्रताड़ना देखने को मिल रही है, ठीक है। इसका स्क्रीनशॉट लीजिए, ये पहला स्लाइड आपका हुआ। फिर कह रहा है the government has thus far, thus far को आप लिख सकते हैं सो फार। तो गवर्नमेंट ने अब तक, हैज की वर्ब है डिस्क्लोज्ड, ये इसकी थर्ड फॉर्म है। सरकार ने अब तक डिस्क्लोज किया है, है ना, सरकार ने अब तक उजागर किया है क्या? नो स्पेसिफिक एलिगेशन। स्पेसिफिक मतलब कोई भी पर्टिकुलर विशेष, एलिगेशन का मतलब चार्ज। तो सरकार ने कोई भी आरोप के बारे में नहीं बताया है। ऑन व्हाट एग्जैक्टली मेरिटेड, किस बात को लेकर, वो आरोप जिस पर एग्जैक्टली मेरिटेड, वो आरोप जो कि डिजर्व करते थे। मेरिट का मतलब यहाँ पे डिजर्व करना है या जस्टिफाई करना है, वो आरोप जो कि जस्टिफाई करे, जो डिजर्व करे। The arrest of the sites, site हो गया वेबसाइट न्यूज क्लिक जो है, उसका जो एडिटर इन चीफ है, मुख्य संपादक है, उसका नाम है प्रबीर पुरकायस्था। इस व्यक्ति को गिरफ्तार किया गया, साथ में एक और व्यक्ति है उसको भी गिरफ्तार किया गया। तो गिरफ्तारियां हुई किस चार्ज के अनुरूप है, क्या आरोप लगाए हैं वो सरकार ने उजागर नहीं किए हैं। ठीक है, ये गिरफ्तारियां किसके तहत हुई है, तो इस नियम के तहत, के तहत के लिए अंडर लगाते हैं। ड्रैकोनियन का मतलब होता है स्ट्रिक्ट, या फिर आप इसे कहोगे स्ट्रिंजेंट, सख्त। प्रोविजंस का मतलब होता है प्रावधान, सख्त प्रावधानों के अधीन of the unlawful activities prevention act, ये एक अधिनियम का नाम है, यूएपीए बोलते हैं इसको। और जो भी एक्ट होगा उससे पहले द लगाते हैं, अमंग अदर्स, बाकी के आरोप भी लगाए हैं लेकिन उसमें एक आरोप इसका भी है, इस अधिनियम के तहत इन पर आरोप लगाया गया है, इन प्रोविजंस के तहत गिरफ्तारियां की गई है। रिपीट कर रहा हूं, सरकार ने अब तक कोई भी विशेष आरोप नहीं उजागर किया है। डिस्क्लोज का मतलब है रिवील करना, ठीक है, गवर्नमेंट की वर्ब है वो हैज डिस्क्लोज्ड है। तो गवर्नमेंट ने अब तक कोई भी विशेष आरोप, स्पेसिफिक एडजेक्टिव है, एलिगेशन नाउन है, कोई विशेष आरोप नहीं बताया है। किस आरोप मतलब जिसके आधार पर, जिस आरोप ने एग्जैक्टली जो डिजर्व करता हो, ऐसा आरोप जिसको जो डिजर्व करता हो, जो जस्टिफाई करता हो गिरफ्तारी को। गिरफ्तारी किसकी है, तो अरेस्ट के पहले दे लगा दिया। गिरफ्तारी किसकी है, गिरफ्तारी है इस वेबसाइट के मुख्य संपादक प्रबीर पुरकायस्था की और एक और व्यक्ति की। ठीक है, इनकी गिरफ्तारियां किस आरोप के तहत हुई है उस आरोप के बारे में नहीं बताया जिस आरोप के चलते गिरफ्तारी हुई है। किसके तहत, सख्त प्रावधानों के तहत। प्रावधान किसके हैं, इस एक्ट के। अमंग अदर्स मतलब बाकी के और भी यहाँ पे लगाई गई हैं चीजें, लेकिन इस एक्ट के भी प्रावधान इसमें शामिल हैं, गिरफ्तारियों के पीछे ये भी शामिल है। ठीक है, इसका स्क्रीनशॉट लीजिए आप। आगे कह रहा रिपोर्टेडली, ये होता है सपोज्डली, तथाकथित रूप से। इसका मतलब होता है तथाकथित रूप से, एडवर्ब है ये। ठीक है, इसकी वर्ड कैटेगरी क्या है, एडवर्ब। तथाकथित रूप से द वेबसाइट, वेबसाइट के पहले द क्यों लग रहा है, क्योंकि हमें पता लग गया कि हम न्यूज क्लिक की बात कर रहे हैं, इसलिए निश्चित हो गया। तो तथाकथित रूप से जो वेबसाइट है ये इन्वेस्टिगेशन इस पर चल रही है। ठीक है, ऐसा बताया जाता है कि इसमें ये इन्वेस्टिगेशन के अधीन है, इस पर इन्वेस्टिगेशन चल रही है। इन्वेस्टिगेशन किसकी, एक आतंकवादी, आतंकी केस की विद चाइनीज लिंक्स, जिसका चाइना के साथ संबंध है इससे। लेकिन नो आर्टिकल और content has been brought to light, लेकिन ना ही तो कोई आर्टिकल, नो है डिटर्मिनर, आर्टिकल है नाउन।
कंटेंट भी नाउन और है वो कंजंक्शन। तो ना तो कोई आर्टिकल ना कोई कंटेंट उसको, अब ये और के बाद जो आता है ना शब्द, उसको देखकर क्रिया लगाते हैं। तो ये कंटेंट की वर्ब है has been brought, passive voice है बीन के साथ थर्ड फॉर्म, और ब्रिंग टू लाइट का मतलब होता है रिवील करना, उजागर करना, प्रकाश डालना, सामने लेकर आना, ठीक है। लेकिन ना ही तो कोई आर्टिकल सामने लाया गया है, ना ही कोई कंटेंट सामने लाया गया है। दैट, दैट आ रहा है रिलेटिव प्रोनाउन इस कंटेंट या इस आर्टिकल के लिए। अलेज्डली, फिर से तथाकथित रूप से यही होता है सपोज्डली, सजेस्ट जो संकेत करता हो, एनी लिंक, कोई भी लिंक, लिंक के साथ टू लगता है किससे, टेरर या प्रो चाइनीज, प्रो का मतलब होता है समर्थन, चाइनीज प्रोपेगेंडा, प्रोपेगेंडा का मतलब प्रचार प्रसार कह सकते हो, एडवर्टीजमेंट कह सकते हो, है ना। प्रो जहां लग गया वहां पे समर्थन हो गया। तो चाइना, चाइना के समर्थन में प्रोपेगेंडा से संबंधित कोई चीज हो या आतंक से संबंधित हो, ऐसा यहां पे सामने नहीं आया है। रिपीट कर रहा हूं, तथाकथित रूप से एडवर्ब है वो किसी सेंटेंस के स्टार्ट में आ सकता है, किसी सेंटेंस को ओपन कर सकता है। तथाकथित रूप से जो वेबसाइट है न्यूज क्लिक, ये इन्वेस्टिगेशन के अधीन चल रही है। इन्वेस्टिगेशन किस बात की, टेरर केस की चल रही है, और टेरर केस जो है उसमें चाइना का संबंध यहां पे नजर आता है। लेकिन कोई भी आर्टिकल या कंटेंट को उजागर नहीं किया गया है, उस पर प्रकाश नहीं डाला गया है, उसको सामने नहीं लाया गया है, जो कि तथाकथित रूप से संकेत करती हो कि कोई भी संबंध इसका है आतंक से या चाइना के समर्थन के प्रो-, प्रोपेगेंडा से, ठीक है। ऐसा कुछ यहां पे सामने नहीं आया है। लिंक के साथ टू लगेगा। एनी जनरली हम लोग नेगेटिव या इंटेरोगेटिव सेंटेंस में लगाते हैं, लेकिन साथ ध्यान रखें कि एनी जो है वो पॉजिटिव सेंटेंस में भी आता है। जब आप कहें कोई भी, कैसा भी, इस अर्थ में, मतलब आपके पास सारी चॉइसेस अगर ओपन हो, सारे विकल्प खुले हों, तो वहां पे एनी हम लगाते हैं पॉजिटिव सेंटेंस में भी। ऐसा ही कुछ यहां पे हुआ है, ठीक है। इसका स्क्रीनशॉट लीजिए आप। फिर कह रहा था news organisation has also said, also का प्रयोग बताया था कल के सेशन में भी, हेल्पिंग वर्ब और मैन वर्ब के बीच में होता है अगर हेल्पिंग वर्ब हो तो, अगर केवल मैन वर्ब हो तो मैन वर्ब से पहले, अगर लिंकिंग वर्ब हो तो लिंकिंग वर्ब के बाद में या सेंटेंस के पहले। ये चार यूसेज होते हैं ऑल्सो के, जो कि एक एडवर्ब है। जो न्यूज ऑर्गेनाइजेशन है, मतलब ये जो न्यूज क्लिक है, इसने भी कहा है इट, इट आ रहा है इसके लिए pronoun, has not been given, इसको नहीं दिया गया है, a copy of the first information report, ये एफआईआर, या इन्फॉर्म्ड, या इसको इन्फॉर्म नहीं किया गया है, किस बारे में, पर्टिकुलर्स, विवरण के बारे में, ऑफ द ऑफेंसेस, ऑफेंसेस का मतलब क्राइम, कि हमने अपराध क्या किया है ये भी नहीं बताया है। It has been charged with, जिस पर, जिसका इस पर आरोप लगा है, ये पैसिव वॉइस हो गया, और चार्ज के साथ में विद लगता है, ये ध्यान रखेंगे आप, ठीक है। रिपीट कर रहा हूं, समझना। न्यूज ऑर्गेनाइजेशन की वर्ब है हैज सेड, ठीक है, इट की वर्ब है has, uh, not been given, not adverb होता है, एडवर्ब ऑफ निगेशन।
ये हैज बीन और बीन के साथ थर्ड फॉर्म पैसिव कि इसको नहीं दिया गया है क्या? फर्स्ट इंफॉर्मेशन रिपोर्ट जिसको एफआईआर बोलते हैं शॉर्ट में, उसकी कॉपी या उसको सूचित नहीं किया गया है। अब ये और के बाद में इन्फॉर्म्ड है ना, ऐसा मान लो कि ये इन्फॉर्म्ड में भी हैज बीन इन्फॉर्म्ड है, हैज नॉट बीन इन्फॉर्म्ड है, ठीक है, इसको इन्फॉर्म नहीं किया गया है। किस बारे में? पर्टिकुलर्स के बारे में। पर्टिकुलर्स किसके हैं? दे रखा है ऑफ लगा के, इसलिए दे लग गया। पर्टिकुलर्स ऑफेंसेस कि कौन से आरोप लगाए गए हैं, जिसका कि इस पर आरोप लगा है, जिस पर इनको चार्ज किया गया है, कौन से आरोप है बताया नहीं गया है। एंड येट, और फिर भी, येट का मतलब फिर भी है, विरोधाभासी कंजंक्शन है। The journalist contributors and employees associated with it, जो भी पत्रकार हैं, जो भी कंट्रीब्यूटर्स योगदान देने वाले लोग हैं, जो कर्मचारी हैं, जो जुड़े हुए हैं इसके साथ, have been subjected to raids, उन पर यहां पे रेड डाली जा रही है, ठीक है। सब्जेक्ट टू का मतलब होता है टू बी अफेक्टेड, ठीक है, टू बी अफेक्टेड मतलब प्रभावित होना। तो ये मतलब इसके दायरे में आ गए हैं, इन पर रेड डाली जा रही है, इन पर आरोप निश्चित नहीं किया गया है, फिर भी जो पत्रकार, जो कंट्रीब्यूटर्स, जो भी मतलब चलाते हैं इस न्यूज, इस ऑर्गेनाइजेशन को, और जो भी एम्प्लॉइज इससे जुड़े हैं, है ना, उन पर अब ये हैव किसके लिए आ रहा है? Have been subjected passive voice है, और ये हैव किसके लिए आ रहा है? जर्नलिस्ट, कंट्रीब्यूटर्स और एम्प्लॉइज इनके लिए आ रहा है। तो इन पर रेड डाली जा रही है, है ना। सब्जेक्ट टू का मतलब किसी के अधीन आना, प्रभावित होना कोई चीज से। With many of their mobile phones and laptop seized, और इसमें बहुत सारे उनके मोबाइल फोन्स, मैनी अनेकों, देयर इसलिए आ रहा है क्योंकि जर्नलिस्ट है, कंट्रीब्यूटर्स है, एम्प्लॉइज हैं, उनके मोबाइल फोन्स और लैपटॉप्स को क्या कर दिया गया है? सीज कर दिया गया है। सीज मतलब जब्त कर लिया गया है, ठीक है। इस सीज का मतलब है कॉन्फिस्केट, जब्त करना, कॉन्फिस्केट, ये मतलब है इसका। इसका स्क्रीनशॉट लीजिए आप। फिर कह रहा है these actions against the website, ये जो कार्यवाहियां हुई हैं किसके खिलाफ? इस वेबसाइट के खिलाफ, आर नॉट न्यू, वो नई नहीं, नहीं है। It has been under the scrutiny of the enforcement directorate. तो ये जो है, देखो फिर समझो, जो कार्यवाहियां हुई हैं किसके खिलाफ? इस वेबसाइट के खिलाफ, वो नई नहीं है। आर किसको देख के आ रहा है? इन एक्शंस को देखकर। अब ये समझाया है डैश लगा के, it has been under the scrutiny of the enforcement directorate. Scrutiny का मतलब होता है जांच पड़ताल, सूक्ष्म जांच पड़ताल, इन्वेस्टिगेशन ही होती है, एक प्रकार की माइनर इन्वेस्टिगेशन है, छोटी छोटी बातों को खंगाला जाता है, उसको बोलते हैं स्क्रूटिनी। ये किसके तहत किया जा रहा है? ईडी के तहत, and income tax department since 2021। और 2021 से ये ट्रेंड बना हुआ है कि इनकम टैक्स डिपार्टमेंट और ईडी दोनों के अधीन ये काम किया जाता है। विद सीजर्स ऑफ मतलब जब्त किया जाता है, इनमें सीजर्स हो गया, ये नाउन है, ये प्रेपोजिशन है विद, इसमें सीज किया जाता है किसको? इलेक्ट्रॉनिक इक्विपमेंट को। इक्विपमेंट याद रखिए हमेशा सिंगुलर होगा, ऑलवेज सिंगुलर, इसका मतलब उपकरण होता है, इसके साथ में एस और एस नहीं आता है, ठीक है। इसमें इलेक्ट्रॉनिक इक्विपमेंट को सीज कर लिया जाता है, but no charge sheet was ever filed against it, लेकिन कभी भी कोई चार्जशीट दायर नहीं की गई। पैसिव है, वॉज के साथ थर्ड फॉर्म, ठीक है। चार्जशीट को फाइल करते हैं, ये ध्यान रखना, कुछ ऐसी वर्ब्स होती हैं जो क्लोज टेस्ट में आपको सोचने में मजबूर करती हैं कि कौन सा वर्ब लगानी है आपको, तो चार्जशीट हमेशा क्या होती है, फाइल होती है, ठीक है। रिपीट कर रहा हूं। इन एक्शंस, ये जो एक्शंस हुए हैं, ये जो कार्यवाहियां हुई हैं इस वेबसाइट के खिलाफ, वो नई नहीं है। कैसे? ये कार्यवाही जो है वो 2021 से ट्रेंड चल रहा है। जब आप कोई पर्टिकुलर टाइम का नाम लेते हो तो सिंस लगाते हो, जब आप संख्या लगाते हो टाइम से पहले, जैसे दो महीने चार दिन ऐसा करके, तो वहां पे फोर लगाते हैं, ठीक है। तो 2021 से इनकम टैक्स डिपार्टमेंट और ईडी के तहत ये कार्यवाही चल रही है। इसमें इलेक्ट्रॉनिक इक्विपमेंट को सीज किया जाता है, लेकिन कोई भी चार्जशीट अभी तक फाइल नहीं की गई है इसके खिलाफ। किसके खिलाफ? इस न्यूज क्लिक ऑर्गेनाइजेशन या वेबसाइट के खिलाफ, ठीक है। स्क्रीनशॉट लीजिए। फिर कह रहा है the Delhi high court, Delhi high court जो है फाइंडिंग ए प्राइमा फेसी, इसके स्पेलिंग सही कर लेना, प्राइमा फेसी मतलब प्रथम दृष्टया। तो Delhi high court, Delhi high court ने फाइंडिंग है वो प्रेजेंट पार्टिसिपल है, इसको पाते हुए, इसको प्रथम दृष्टया कैसा पाते हुए, in favour of news click, कि भाई ये केस जो है न्यूज क्लिक के फेवर में जाएगा, ऐसा पाते हुए प्रथम दृष्टया ग्रांटेड, ये इसकी वर्ब हो गई, स्वीकार कर दिया है, दे दिया है। इंट्रीम मतलब प्रोविजनल, अस्थाई, प्रोटेक्शन मतलब अस्थाई प्रोटेक्शन दे दी है किसको, मिस्टर पुरकायस्था को, किससे, अरेस्ट से, ठीक है। मतलब इनको प्रोटेक्शन दे दी है कि इनको गिरफ्तार नहीं किया जाए। एंड डिटर्ड, डिटर का मतलब होता है प्रिवेंट, रोकना, वैसे इसका मतलब डिस्करेज भी होता है, डिसुएड भी होता है। और इन्होंने रोका है ईडी को, किस चीज से रोका है, टेकिंग कोअर्सिव एक्शन। कोअर्सिव का मतलब होता है फोर्सफुल या कंपेलिंग, मतलब बाध्य करने वाले। और इनको रोका है ईडी को कोई भी कोअर्सिव एक्शन ना लिया जाए, किसके खिलाफ, ऑर्गेनाइजेशन के खिलाफ। एक बात ध्यान रखना, जब भी आप रोकते हो किसी को, जैसे प्रोटेक्ट कर रहे हो, रोक रहे हो, किसी को सुरक्षा कर रहे हो, डिटर कर रहे हो तो रोक रहे हो, फ्रॉम लगता है सभी में, ठीक है। ये कुछ वर्ड्स लिख देता हूं मैं यहां पे। एक प्रिवेंट ध्यान रखना, एक ध्यान रखना प्रिक्लूड, एक ध्यान रखना स्टॉप, इसके अलावा ध्यान रखना आप इसमें डिटर, एक ध्यान रखना डिस्करेज, इसके अलावा प्रोहिबिट, इसके अलावा रिफ्रेन, है ना, एक एब्सटेन, इन सब का मतलब रोकना है, इन सब के साथ फ्रॉम लगता है, ध्यान रखेंगे आप, ठीक है। रिपीट कर रहा हूं, समझिए। दिल्ली हाई कोर्ट, सीधी वर्ब यहाँ पे है, बीच में बताया है कि प्रथम दृष्टया इसने इस केस को न्यूज क्लिक के फेवर में पाया है, ऐसा करके इसने एक प्रोविजनल प्रोटेक्शन दी है इस एडिटर इन चीफ को, किससे, अरेस्ट से, और साथ में रोका है ईडी को किससे, कि कोवर्सिव एक्शन ना लिए जाएं इस ऑर्गेनाइजेशन के खिलाफ। A lower court had dismissed the complaint, जो एक निचली अदालत है उसने क्या कर दिया, खारिज कर दिया था एक शिकायत जो दायर की गई थी इनकम टैक्स डिपार्टमेंट के द्वारा, और इसी मैटर पर, सिमिलर मैटर पर, ऐसे ही मैटर पर एक निचली अदालत ने भी एक शिकायत जो दायर की गई थी इनकम टैक्स डिपार्टमेंट के द्वारा सिमिलर मैटर में, उसको खारिज कर दिया था। ये पास्ट परफेक्ट दे रखा है हेड के साथ थर्ड फॉर्म। ये था दोस्तों आज के इस editorial में। मुलाकात होगी अब नेक्स्ट सेशन में ठीक शाम पाँच बजे। तब तक के लिए नमस्कार, थैंक यू वेरी मच।